नमस्कार दोस्तों, हमारी YouTube channel crazy India पर आपका हार्दिक स्वागत है। थायराइड की बीमारी के दौरान करें इन चीजों का सेवन, जल्दी से ठीक हो जाएंगे आप। दोस्तों, थायराइड हमारे देश की एक बड़ी समस्या बन गया है। हमारे बदलते खान-पान के कारण यह तेजी से बढ़ रहा है। अनियमित खान-पान से हमारे शरीर के बदलते हार्मोन्स के कारण यह एक बड़ी समस्या बन गया है। यह पुरुषों के मुकाबले स्त्रियों में ज्यादा देखा जाता है। यह दो प्रकार का होता है, हाइपोथायराइड और हाइपरथायराइड। दोस्तों, हमें अलग किसी भी तरह की समस्या होती है तो हमें सबसे पहले खान-पान के बारे में ध्यान देने के बारे में बोला जाता है। आज हम बात करेंगे थायराइड की खतरनाक समस्या की। इसमें आपको काफी बातों का ध्यान रखना पड़ता है। आपको बता दें कि हमारे गले में सामने की तरफ मौजूद तितली के आकार की ग्रंथि थायराइड जब बढ़ जाती है तो इसे थायराइड, घेंघा, गला घोंटू या गोइटर रोग कहा जाता है। ऐसा तब होता है जब यह ग्रंथि आयोडीन और अन्य जरूरी पोषक तत्वों के अभाव में शरीर की आवश्यकता के अनुसार थायराइड हार्मोन पैदा नहीं कर पाती। इसका अर्थ यह हुआ कि गोइटर की स्थिति में हमें थायराइड ग्लैंड को सक्रिय करने वाले भोजन करने चाहिए। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे इसके लिए आपको क्या-क्या खाना चाहिए। आइए जानते हैं कि अगर आपको थायराइड की समस्या हो जाए तो आपको क्या-क्या खाना चाहिए। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं थायराइड होने के लक्षण, ताकि आप जान सके कि आपको थायराइड रोग है। उसके बाद आप उसका उपचार सही तरीके से और सही समय पर कर सकें। तेजी से बढ़ता वजन। वैसे तो बढ़ता मोटापा आज हर किसी की समस्या बना हुआ है, लेकिन अगर आपका वजन तेजी से बढ़ रहा है तो इसे नजरअंदाज करने की गलती न करें, क्योंकि थायराइड के कारण मेटाबॉलिज्म भी प्रभावित होता है। हम जो भी खाते हैं वो पूरी तरह से एनर्जी में नहीं बदल पाता और वसा के रूप में शरीर में जमा होने लगता है। थकावट रहना। अगर बिना कोई काम किए शरीर थकावट या कमजोरी महसूस करने लगे तो तुरंत डॉक्टर की सलाह लें, क्योंकि मेटाबॉलिज्म पर थायरॉक्सिन के प्रभाव से खाया पिया गया खाना एनर्जी में नहीं बदल पाता, जो शरीर थकावट और कमजोरी का कारण बनता है। इसके अलावा थकान का कारण एनीमिया भी हो सकता है। अनियमित पीरियड। वैसे तो बदलते लाइफस्टाइल में अनियमित पीरियड की समस्या बहुत सी सारी महिलाओं में देखने को मिलती है। पीरियड में होने वाली गड़बड़ी को कभी भी अनदेखा न करें, क्योंकि थायराइड की समस्या होने पर भी पीरियड का इंटरवल बढ़ जाता है और 28 दिन के बजाय पीरियड ज़्यादा बढ़ जाते हैं।
डिप्रेशन में रहना। अगर थायराइड ग्रंथि कम मात्रा में थायरॉक्सिन उत्पन्न करती है तो इससे डिप्रेशन वाले हार्मोन एक्टिव हो जाते हैं। डिप्रेशन से रात अनिद्रा की प्रॉब्लम होती है। अगर आपको भी डिप्रेशन रहता है तो तुरंत आपको अपने डॉक्टर को दिखाना चाहिए। सीने में दर्द होना। अगर आपको थायराइड है तो इससे दिल की धड़कन भी प्रभावित होती है। दिल की धड़कन में होने वाली इसी अनियमितता के कारण सीने में तेज दर्द होता है। खाने का मन न होना। थायराइड होने पर भूख तेज लगने के बाद भी खाना नहीं खाया जाता। वहीं कई बार जरूरत से ज्यादा खाना खाने पर वजन तेजी से बढ़ जाता है या कम हो जाता है। सर्दी या गर्मी बर्दाश्त न होना। थायराइड होने पर मौसम का प्रभाव हमारे शरीर पर अधिक दिखाई देने लगता है। हाइपोथायराइडिज्म होने पर शरीर को न तो ज्यादा ठंड बर्दाश्त होती है और न ही ज्यादा गर्मी। अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो तुरंत अपने डॉक्टर से सलाह लें। याददाश्त कम होना। थायराइड के कारण स्मरण शक्ति और सोचने समझने की क्षमता भी प्रभावित होती है। याददाश्त कमजोर हो सकती है, व्यक्ति का स्वभाव भी चिड़चिड़ा हो सकता है। पेट में गड़बड़ी। थायराइड होने पर कब्ज की समस्या शुरू हो जाती है, जिस वजह से खाना पचाने में दिक्कत होती है और साथ ही साथ खाना आसानी से गले से नीचे भी नहीं उतर पाता। मांसपेशियों और जोड़ों में दर्द। मांसपेशियों और जोड़ों में होने वाले दर्द को भी कोई आम समस्या नहीं समझें और तुरंत डॉक्टर से सलाह लें, क्योंकि यह थायराइड की समस्या भी हो सकती है। दोस्तों, इन आहारों का सेवन से थायराइड रोग में बहुत अधिक फायदेमंद होता है। इससे आपको जल्दी छुटकारा मिलता है। फाइबर वाले आहार लें। अगर आपको थायराइड की समस्या है तो आपको घबराना नहीं है। किसी भी बीमारी का आधा इलाज खाने का ध्यान रखना होता है। आपको अगर थायराइड की समस्या हो जाए तो आपको उच्च फाइबर वाले आहार खाने चाहिए। वसा और कार्बोहाइड्रेट से बचें। आपको इस समय ध्यान रखना है कि आपको वसा और कार्बोहाइड्रेट से बचना है। ये आपको परेशान कर सकता है। आपको थायराइड में इन चीज़ों से बिल्कुल दूर रहना चाहिए, क्योंकि ये आपके थायराइड की समस्या को बढ़ाते हैं। हरी पत्तेदार सब्जियां। आपको अगर थायराइड की समस्या हो जाए तो आपको इसके लिए हरी पत्तेदार सब्जियों का सेवन करना चाहिए। इससे आपको थायराइड में आराम मिल सकता है और आपको ऐसे में इन्हीं सब्जियों का सेवन करना चाहिए। मौसमी फलों का ध्यान। आपको अगर थायराइड की समस्या हो जाए तो इसके लिए आपको मौसमी फलों का भी ध्यान रखना चाहिए। थायराइड में मौसमी फलों का सेवन करना काफी अच्छा रहता है। अदरक चबाएं। आपको बता दें कि आपको अगर थायराइड की समस्या है तो आपको इसके लिए अदरक को चबाना चाहिए। अदरक खाने से आपको थायराइड की समस्या खत्म होती है, इसलिए आपको अदरक का सेवन करना चाहिए। यह थायराइड के रोग में बहुत अधिक फायदेमंद है। काले अखरोट का सेवन। थायराइड एक खतरनाक समस्या है, इसके लिए आपको कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ता है। अगर आप काले अखरोट का सेवन करते हैं तो आपको इसमें बहुत तरह से फायदा होता है।
इनका करें सेवन। दही, मूली और दलिया जैसे खाद्य पदार्थों में आयोडीन अच्छी मात्रा में पाया जाता है, इसलिए थायराइड की समस्या को कंट्रोल करने के लिए नियमित रूप से इनका आहार लें। गौमूत्र, अगर आपको थायराइड की समस्या होती है तो आपको इसके लिए गौमूत्र का सेवन भी करना चाहिए। ये इसमें बहुत अधिक फायदेमंद है। इसके सेवन से आपको थायराइड में बहुत अधिक आराम मिलता है। नारियल का तेल, आपको बता दें कि नारियल का तेल थायराइड में बहुत अधिक फायदेमंद है, इसलिए आपको इसका सेवन करना चाहिए। नारियल के तेल को पीने से आपको कई तरह के स्वास्थ्य लाभ होते हैं। तो दोस्तों, आप भी इन चीजों का सेवन करके थायराइड रोग से बच सकते हैं। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम जबरदस्त टिप्स लेकर आते हैं, जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।